बॉलिवुड में स्टार केट्स का आक्टर बनना आम बात है लेकिन वो स्टार केट्स अपने सूपर स्टार पेरिंट्स की तरह पॉपलर और बड़े स्टार बनेंगे ये कहना थोड़ा मुश्किल है और इतिहास के पन्ने पलट कर देखे तो बॉलिवुड में ऐसे कई आक्टर्स हैं जो लाग कोशिशों के बाद भी अपने सूपर स्टार पेरिंट्स की तरह नहीं बन पाए इसमें सबसे उपर नाम आता है अमिताब बच्चन और बेटे अबिशेक बच्चन का सदी के महनायक अमिताब बच्चन को बॉलिवुड का शेहनशा भी कहा जाता है ये नाम उन्हें हिंदी सिनिमा में दिये गए योगदान के लिए मिला है अपने करियर में उन्होंने कई सूपर हिट फिल्में दी जिसके चलते उन्होंने बॉलिवुड में अपनी एक अलग छाप छोड़ी और अपनी पहचान बनाई लेकिन उनके बेटे अभिशेक बच्चन की अगर बात करें तो अभिशेक के सितारे बॉलिवुड में कुछ खास नहीं चमके शोली के मशूर डाकू गबर सिंग बने अमज़द खान को उनके इस रोल से नई पहचान मिली गबर सिंग का किरदार हिंदी सिनिमा में टॉप विलिन की लिस्ट में शुमार है वहीं अमज़द खान के बेटे बॉलिवुड की दुनिया में अपना कुछ खास जोहर ना दिखा पाए शदाव ने अपनी फिल्मी करियर के शुरवाद फिल्म राजा की आई बाराज से की थी लेकिन वो यहां से आगे ही नहीं बढ़ पाए मिथुन चक्रवर्ती और मेमो चक्रवर्ती मिथुन चक्रवर्ती ने अपनी फिल्मी करियर में एक अलग मुकाम हासल किया फिल्मी दुनिया में उनका नाम बड़े स्टार्ज में से एक गिना जाता है वहीं उनके बेटे मेमो चक्रवर्थी का बॉलिवोड में सिक्का भी नहीं चल पाया उन्हेंने फिल्म जीमी से अपने करियर की शुरुवात की थी लेकिन उसके बाद वो भी बॉलिवोड में कहीं दिखे नहीं फिरोज खान और बेटा फर्दीन खान फिरोज खान को उनकी शानदार अदाकारी के लिए बॉलिवोड में जात किया जाता है वहीं उनके बेटे फरदीन खान बॉलिवड में आये तो बड़े शान से थे लेकिन आक्टिंग की दुनिया में कोई खास पहचान ना बना सके NMF News के रिपोर्ट